गुड मॉनिंग, क्लास एड, वसन फर्व थी, हिंदी, जिसमें हम आज नया चप्टर सुरू करने जा रहे हैं, जिसका टाइटल है क्या निरास हुआ जाए और जिसके लेखक का नाम है हजारी प्रसाथ विवेदी, ये चप्टर की अगर बात करें, ये पाठ की अगर हम बात करें तो इसका सहीली प्रतार है, निबन की, क्या निरास हुआ जाए, निरास याने के दुखी, लेखक निरास होने की बात क्यों कर रहे हैं, या ऐसे कौम से चीज के बारे में वो बात करना चाहते हैं, जिसकी वज़े से निरास होना पड़े, या क्या हम निरास हो सकते हैं उस वज़े से यह हमें होना चाहिए यह प्रस्न है और वो हमें तभी बता चलेगा जब हम यह जो पाठ है उसे समझेगे उसे पढ़ेंगे तो यह जो लेशन है क्या निरास हुआ जाए जिसमें हजारी प्रेसाद गुवेटी जो आज के आधुनिक तौर के बारे में बात कर है कि आज का जो समाज है आज का जो यूग है वो किस दौर से गुजर रहा है और उसमें उन्होंने दो पक्स रखे हैं दो वर्ग की बात की है और हमें विश्वास रखने की लिए वो कह रहे हैं जिसमें उन्होंने खुद के भी एक्जांपल दिये हैं बहुत सारे चीजों काउन होने वर्ण गया है तो सबसे पहले पैरेग्राफ में उन्होंने अपने मन की दूविदा आ, जो अपने मन का दुख है जो उनको निराजा दे रहा है, उसकी बात के है कि क्यों वह ऐसा बोल रहे हैं, निराज होने की बद जुब कर रहे हैं, आरोप प्रत्यारोप का कुछ ऐसा वातावरण हो गया है कि लगता है नियूस पेपर पढ़के देखके तो अब ऐसा लगता है जिसे ये दुनिया में आप कोई इमानदार क्या बचा ही नहीं है ऐसा प्रसनल लिखक को होता है कि क्या आप पूरी दुनिया में सारे लोग भी इमान हो गए हैं हर व्यक्ति को संदे यानि के संका की नजर से देखा जा रहा है चाहे वो इमानदार हो या ना हो और लिखर कहते कि जो व्यक्ति जितने उचे पतपर विराजमान है उसके उपर तो दोस अधिक डाले जाते हैं यानि आपका जितना बड़ा दरजा आपमें दोस भी देखने वाले लोग ज्यादा होते हैं आपमें दोस भी लोग डून डून कर निकालते हैं यह आज की सच्चाई है और इसलिए लिखर कहते हैं बहुत ही बड़े आदमी ने मुझे कहा था, उन्होंने नाम नहीं दिया है, लेकिन यहाँ पर लिखा है, बहुत बड़े आदमी ने मुझे कहा था, कि इस समय में तो जो कुछ नहीं करता है, यानि कुछ भी न करने वाला जो इंसान है, वो ही सबसे सुखी है, क्योंकि जो ल लेकिन वो जो गलतिया है, वो गलतियों को बढ़ा जड़ा के बोला जाता है, समाज के सामने रखा जाता है, जो चीज यतनी छोटी है, गुजराती में कहवत है, रायनों पहाड करो, छोटे से चिज़ को बढ़ा सा स्वरूrat दिया जाता है. तो लेखक ये प्रस्न करते हैं कि दोस किसमे नहीं होते हैं दूसरी भी एक कहवत है मानव मात्र भूलने बात रख याने कि हर इंसान जो कभी ना कभी गलती करता ही है जाने में या अंजाने में हमसे गलतियां होती है और गलतियां करना कोई बुरी बात नहीं है सबसे गलतिया होती है, मुझसे भी होती है, आपसे भी होती है, लेकिन वह गलती में से अगर हम दुसरी बार कुछ सीख पाते हैं, या वह गलती का स्विकार कर लेते हैं, तो वह अच्छी बात है, तो लेखा का में प्रस्नक बूचते हैं कि क्या ये दुनिया में कोई ऐसा है जिसमें दोस्त ना हो या वो ऐसा बोल सके कि मुझे में कोई दोस नहीं है नहीं कोई भी इनसान सर्वगों समपन नहीं मिलेगा हर एक में कुछ ना कुछ कमी होगी अगर कुछ प्लस पॉइंट होगी तो कुछ नेगेटिव पॉइंट भी हर एक में होते ही है और फिर वो बोलते हैं कि लेकिन समाज का नजर या यह है कि हम आदमी में गुण कम देखते हैं और दोस्त ज्यादा देखते हैं आदमी के पुर्ण उसके दोस्त के पीछे धकर रह जाते हैं अगर उसकी कोई अच्छी बात होगी तो हम उसकी चर्चा इतना नहीं करेंगे या उसे इतना फैलाएंगे लेए कि यह इतना अच्छा करता है या यह है बलकि वो अच्छाए में भी हम क्या करेंगे कुछ ना कुछ गलतिया निकालेंगे कुछ ना कुछ दोस निकालेंगे और लिखक का चिंता का विसाई ये है कि अगर यही परिस्तिती है यही सच है तो फिर ये बहुत चिंता का विसाई है क्योंकि ऐसा नहीं होना चाहिए अगर कोई व्यक्ति कुछ कर रहा है किके सुरू-सुरू में सबसे गलती होती है बहुत experience के बाद भी गलती हो जाती है तो अगर उसने कुछ किया है और अगर उससे गलती हो भी गई है तो वो गलती को फिर बड़ा चड़ा के उसे बड़ा स्वरूप देना ये अच्छे बात नहीं है इससे क्या होगा वो व्यक्ति जो दूसरी बार अगर वो चीज करना चाहेगा भी या अपने गलती को सुधारना भी चाहेगा तो उसके मन में हमेशा डर लगा रहेगा कि कहीं वापिस हो चीज वापिस होई और ऐसा डर के वो क्या करेगा वो चीज करना ही बन कर देगा यानि उसका जो विकास है वो वहीं भी ठम जाएगा उसका मन संखुचित हो जाएगा तो लिखर कहते हैं कि अगर ऐसी स्थिती है तो बहुत ही चिंता का भी सही है फिर वो प्रस्ण करते हैं कि क्या आजाद भारत के घाने जी और तिलक में जो सपना देखा था आजाद भारत का क्या वो भारत ऐसा होना चाहिए क्या ऐसे भारत का सपना देखा था या रविंद्रानाथ ठाकूद और मदन महन मालवियने जो हमारी भरतिया महन संस्कूती और भव्य भारत वर्स का जो अतीत देखा था या जो अतीत में वणन किया था क्या वो अब डूब गया है क्या वो अब नहीं बचा है क्योंकि भारतिया संस्कूती तो आरिय और द्रविड हिंदू और मुसल्मान यूरोपिय और भारतिया आतरियों की मिलन भूमे है और इसलिए लेखक ने यहां सब्दियोस किया है मानव महा समूत्र मानव का महा समूत् और इसलिए लेखक को एक विश्वास है, वो हमें भी विश्वास जगाना चाहते हैं, कि मानों का ये महा समुद्र, सपनों का ये जो भारत है, महान मनिश्यों का सपनों का ये जो भारत है, वो हमेसा महान था और महान रहेगा, वो क्यों ऐसा कहते उसके लिए उन्होंने यहाँ पे कुछ प्रसंग बताये हैं कुछ गटनाय बताई हैं कुछ चीजे ऐसे बताई हैं जो पढ़ने के बाद हमें भी ये विश्वास होगा कि हाँ जिस तरह से बुरा या बेमानी या जूत फैलता जा रहा हैं उसी तरफ दू बजर यह हैं कि हम क्या हैं धुणों को कम और दोसों को ज्यादा देखने लगे हैं और देखने के बाद उसे क्या करते हैं बढ़ा चड़ा के बोलते हैं यह चीज बहुत गलत है जो हमें नहीं करने चाहिए लेकिन फिर भी आज हो तो यही रहा है अगर किसी के गलती हमें देख गई या पता चल गया तो फिर हम क्या करते हैं इसको बहुत बढ़ा स्वरूर दे देते हैं जबकि वो होता इतना बड़ा नहीं है लेकिन हम उसे बढ़ा चड़ा के लोगों के सामने रखते हैं फिर उन्होंने बात की है कि हमारा यह जो भारत वर्स है भारत देश है उसमें कानून और धर्म एक समान देखा जाता है यानि कानून और धर्म समान तर है लेकिन हमारे देश के लोगों ने क्या किया है धर्म को उपर रख दिया है और कानून को धर्म के बाद रखा है यानि कि अगर कोई भी चीज हमें धर्म में डालके बोली जाए तो हम आखे करने के लिए आप देख सकते हो बहुत सारे लोग विरोध प्रदशन में जूड़ जाते हैं ना बिना सोचे सम्झे जूड़ जाते हैं तो लेकर ये भी कहते हैं कि हम धर्म में तुटिया में ही ढूंटे हैं लेकिन कानून में पीजा सासंपोच नहीं करते हैं और उसके बड़ाई कौन से चीज होती है कानून है और वही जो हमें सेवा, इमानदारी, सच्चाई और आध्यात्मिक्ता के मुल्या सिखाती है लेकिन ये चीज समझने वाले लोग बहुत कम है और लेखव को इस बात का दुख है उन्होंने बोला है कि जिस तरह से बेइमान, जूट, कपट, चोरी ये सब करने वाले लोग बढ़ते चा रहे है तो अगर हम नजर करें, अगर हम हमारे आसपास देखें तो आज भी कई लोग ऐसे मिलेंगे जो महिलाओं का सम्मान करते हैं ठीक है, रिस्पेक्ट देते हैं, जो सच्चाई की राह पर चलते हैं, जो मनुष्य मा पीड़ा या दुख होंचे, तो उसे वो पाप समझते हैं, यानि ऐसे लोग आज भी हमें देखने को मिलेगे, लेकिन उसके लिए हमें उनका वो नजरिया चाहिए, हमसे वज़र दोस ही डूमते रहे तो फिर हमें दोस ही मिलने वाले हैं, इसके बाद लेखक कुछ एक्ज जरुवत नहीं है, वो कौन से प्रसंद है और आगे लेकर क्या समझाना चाहते हैं, वो हम नेक्स वीडियो में देखेंगे, धन्यवाद।